हे गाइस, आप सभी का welcome है Gurukul hub यूट्यूब चैनल पर। और आज की इस वीडियो में हम कुछ पॉइंट्स पर बात करेंगे कि NTPC EXAM CANCEL हो गया है कुछ सेंटर पर, कौन-कौन से सेंटर पर एग्जाम कैंसिल हुआ है वो मैं यहाँ पर आपको बताऊंगा। और 6th phase का एग्जाम कब से होगा, फिफ्थ फेज का भी फिलहाल चल रहा है, काफी सारे स्टूडेंट्स हैं जिनका भी एग्जाम रह गया है तो उनका एग्जाम 6th phase में होगा, तो ये कब से हो सकता है वो मैं यहाँ पर बताऊंगा। और एनटीपीसी जैसे डिले हो रहा है तो उस हिसाब से हम देखें तो group d exam आपका कब से शुरू होगा। तो इन तीन मेन मेजर पॉइंट्स पर मैं बात करूंगा और इस वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देख लें। एक एक पॉइंट जरूरी है आपके लिए, जानना जरूरी है। काफी सारे बच्चों के सवाल थे, उसी को मद्देनजर रखते हुए ये वीडियो मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं। वीडियो को लाइक जरूर से करना, शेयर करना दोस्तों के साथ, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर से कर लेना। आप हमारे सभी कोर्सेज की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जिसमें general awareness, general science, math के हैंड रिटन नोट्स, जीके के हैंड रिटन नोट्स और एमसीक्यूज क्वेश्चंस की पीडीएफ आपको मिल जाती है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम अपने मेन टॉपिक पर और आते हैं NTPC EXAM CANCEL हुआ है। देखिए आ, काफी सारी अफवाहें चल रही हैं कि जो नागपुर में जो लॉकडाउन हुआ है, तो सबसे पहले मैं उसी बात पर आ जाता हूं जो नागपुर में लॉकडाउन की डेट निर्धारित की गई है। ठीक है, सबको पता चल गया होगा कि नागपुर में लॉकडाउन लगा दिया गया है और लॉकडाउन की जो ये डेट है वो है 15 मार्च से लेकर आपका 21 मार्च। ठीक है, तो इस दौरान जितने भी एग्जाम होने थे तो बच्चों के दिमाग में एक संशय बना हुआ था कि लॉकडाउन लगा दिया गया है तो जो नागपुर में एग्जाम होना है क्या एग्जाम वो कैंसिल हो गया है। तो मैं बिल्कुल बता दूं कि वो एग्जाम आपका कैंसिल नहीं हुआ है, नागपुर में आपका एग्जाम होगा 15 तारीख और 17 शायद है, और 19 तारीख और 21 तारीख को और 23 तारीख को शायद ये एग्जाम है। डेट थोड़ा सा हो सकता है एक दो डेट इसमें चेंज हो, बट इन एग्जाम में नागपुर में एग्जाम अभी भी होगा। लॉकडाउन रहेगा, लेकिन लॉकडाउन होने के साथ साथ आपके एग्जाम पर कोई असर नहीं पड़ने वाला है। जिन भी बच्चों का एग्जाम नागपुर में 15 से लेकर 21 मार्च के बीच में है वो अपना एग्जाम जरूर से देने जाएं। ठीक है, समझ में आ गई आपको ये बात। दूसरी बात, एक जो एग्जाम कैंसिल होने की जो न्यूज जारी हुई है तो वो भी मैं आपको क्लियर बता देता हूं। ये जो एग्जाम कैंसिल हुआ है वो हुआ है आसाम में। ठीक है, आसाम में असेंबली इलेक्शन है 27 मार्च को, तो 27 मार्च का एग्जाम कैंसिल हुआ है ओनली। ठीक है, तो कहां का? आसाम का एग्जाम कैंसिल हुआ है 27 मार्च का। तो दोनों ही न्यूज की अपडेट आप देख सकते हैं, आरआरबी ने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर दोनों ही आ, बारे में, दोनों के ही बारे में न्यूज जारी कर दी है, तो वहां आप जाकर उसको डिटेल में पढ़ सकते हैं। क्लियर। आगे आते हैं कि 6th phase का एग्जाम कब से होगा। तो एग्जाम देखिए, जैसे कि ये 27 तक तो चल ही रहा था, फिफ्थ फेज 27 मार्च तक आपका चलना है। उसके बाद होली का फेस्टिवल है, होली फेस्टिवल की वजह से एग्जाम 2 से 3 दिन नहीं होगा। तो पॉसिबिलिटी ये है कि पूरी पॉसिबिलिटी है कि 31 या फिर फर्स्ट अप्रैल से आपका एग्जाम शुरू कर दिया जाए, ठीक है। 31 मार्च या फिर फर्स्ट अप्रैल से आपका एग्जाम शुरू हो जाए तो सिटी इंटीमेशन भी आपको 21 या 22 तारीख तक पता चल जाएगा, ठीक है, मार्च तक कि आपका एग्जाम कौन से शहर में है और कौन से शिफ्ट में किस डेट को एग्जाम होना है। तो ये भी आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, है ना। तो थोड़ा सा वक्त है, 6th phase में जिनका भी एग्जाम है आ, वो बीस, इक्कीस बाईस तारीख के आसपास आपको पता चल जाएगा और 31 तारीख हो सकती है, 1 तारीख से आपका एग्जाम शुरू करा लिया जाएगा। अब सवाल ये पैदा होता है कि group d exam कब होगा? भाई डिले तो हो गया NTPC EXAM, आरआरबी ने अपने नोटिफिकेशन में क्लियरली ये बोला था कि मार्च एंड तक NTPC EXAM क्लियर करा लिया जाएगा, लेकिन कुछ सिचुएशन ऐसी रही है ना, तो उस वजह से एग्जाम डिले हो गया। तो 15 से 20 दिन और मैं मान सकता हूं कि अगर 1 अप्रैल से भी शुरू होता है तो 20 अप्रैल के आसपास आपका ये एग्जाम खत्म हो जाएगा। तो अब मैं आगे यही बोलूंगा कि जो group d exam है, जस्ट जैसे ही आपका NTPC EXAM कंप्लीट होगा, ठीक है, उसके एक हफ्ते के या 10 दिन के दौरान अंदर अंदर उसको कंडक्ट करा लिया जाएगा। तो हम ये कह सकते हैं कि आ, मई में, मई के फर्स्ट वीक से, मैंने इस बात को पहले भी आपसे बोला था कि मई के फर्स्ट वीक में आपका एग्जाम जरूर से शुरू हो जाएगा। तो आप बिल्कुल बेफिक्र रहें, है ना। जो भी ग्रुप डी की एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, हालांकि डिले हो गया, बहुत ज्यादा डिले हो गया, 2 साल से ज्यादा समय हो गया आपको इंतजार करते करते, बट कोई नहीं, डिले हुआ तो उससे कहीं ना कहीं बेनिफिट ये भी है कि आपकी तैयारी अब पहले से ज्यादा बेहतर हो गई है। भाई वही है कि अगर हमें 4 महीने का समय मिलता तो हम 4 महीने के हिसाब से तैयार हो पाते, 6 महीने का समय होता, साल भर, अब 2 साल से ज्यादा समय मिला है तो तैयारी भी उतनी मजबूत आपकी हो गई है, है ना। तो अब मजबूती के साथ आप भी अपनी रणभूमि में उतरना एक योद्धा की तरह और रणभूमि में युद्ध को फतेह करते हुए एक जीत हासिल करनी है और ग्रुप डी की सरकारी नौकरी का तमगा अपना ऊपर एक ठप्पा लगवा के कम से कम वापस आना है। तो ये 3 न्यूज थी और तीनों न्यूज का आपको पता होना बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि काफी अफवाहों का बाजार गर्म था कि नागपुर में लॉकडाउन लग गया है और लॉकडाउन की वजह से आपका एग्जाम कैंसिल हो गया। तो फिलहाल ऐसा नहीं है, लॉकडाउन हुआ है, एग्जाम आपका तय डेट पर जरूर से होगा। जिन भी बच्चों का नागपुर में एग्जाम है वो जरूर से अपने एग्जाम को देने जाएं। तो आज की इस वीडियो में आपको यही सब जानकारी देनी थी। I hope कि आपको सारी बातें क्लियरली समझ में आ गई होगी। वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए दोस्तों के साथ, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, थैंक यू।